इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ TCS NQT की जो अप्रैल की लेटेस्ट बैच आने वाली है उसकी सारी अपडेट के एग्जाम्स कब है, लास्ट डेट क्या है फॉर्म फिलिंग का और सब कुछ। ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है third year final year students को जो जॉब ढूंढ रहे हैं, जो ऑफ कैंपस जॉब अप्लाई करना चाहते हैं। So hey friends, welcome to last moment tuitions. मेरा नाम Sumer सिंह राजपुरोहित है और आज की वीडियो का टॉपिक का नाम है TCS NQT की जो अप्रैल की बैच है अनाउंस हुई है उसकी सारी अपडेट्स मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। क्या यार सुमेर भाई, एग्जाम्स कौन से दिन होने वाली है, लास्ट डेट क्या है फॉर्म फिलिंग की, एग्जाम पैटर्न क्या होगी, Eligibility क्राइटेरिया क्या है और मुझे कौन सा पैक बाय करना है, सब कुछ आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। वीडियो की मैंने बेसिक सी लाइक टारगेट रखी है वो है ट्वेल्व हंड्रेड लाइक, तो फटफट वीडियो को लाइक करो और चलो वीडियो को शुरू करते हैं। ओके भैया, तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ TCS NQT ने अपनी अप्रैल की बैच की डेट अनाउंस कर चुके हैं वो लोग, और वो है फोर्टीन अप्रैल को TCS NQT का एग्जाम्स होने वाला है। इतना क्लियर है? ठीक है। थर्टीथ मार्च लास्ट डेट है फॉर्म फिलिंग की, तो उसके पहले आपको फॉर्म फिल कर देना है। आज अभी कुछ चौबीस तारीख को ये वीडियो रिलीज हो रही है, तो अभी अपने पास चार पाँच दिन ही है भाई, तो फटफट फॉर्म फिल कर दो। इसी के साथ यार Eligibility क्राइटेरिया क्या होगा, Paper Pattern क्या होगा, जो सारे भी डाउट्स है ना ये वीडियो में मैं सारे क्लियर कर दूंगा, तो आगे तक देखना। पर डेट्स पता चल गई कि चौदह तारीख को एग्जाम्स होने वाली है और तीस मार्च लास्ट डेट है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको सबसे पहले बता दूं, काफ़ी लोगों के जिनको ये भी नहीं पता कि TCS NQT होता क्या है सुमेर भाई, तो चलो उनको भी बता देता हूँ। एक्चुअली आप जब फाइनल ईयर में आते हो ना, तो कोई भी कंपनी में अप्लाई करते हो ना, तो सबसे पहले एक टेस्ट लिया जाता है जिसको कहते हैं एप्टीट्यूड टेस्ट, जिसमें टाइम में वर्क, ट्रेन और अलग अलग टाइप के मैथमेटिकल प्रॉब्लम पूछते हैं। तो यार अपन अगर हर कंपनी में समझो एप्टीट्यूड दे रहे तो कहीं तो अच्छा परफॉर्म करते, कभी कभी अच्छा नहीं परफॉर्म किया तो तो ना TCS NQT ने बोला कि यार हम लोग एक nqt exam रखते हैं, तो आपको एक ही बार टेस्ट देना है, तो आप जाके हमारे यहाँ पे टेस्ट दो, ठीक है, आप जैसे परफॉर्म करोगे आपके बेसिस में हम आपको स्कोर देंगे। तो आपको समझो TCS NQT आपने एग्जाम दिया, आपको एक स्कोर मिला। अब वो स्कोर दो साल तक वैलिड है और वो स्कोर को इनने अपने साथ बहुत सारी कंपनीज को टाइप कर दिया कि भाई हमारे साथ हो, इस स्कोर को आप कंपनीज में जाके अप्लाई कर सकते हो और आपको वापस एप्टीट्यूड देने की ज़रूरत ही नहीं। मतलब एक ही बार आपको अच्छा परफॉर्म करना है और बस, फिर आप उस स्कोर को दो साल तक यूज़ कर सकते हो, वापस आपको एप्टीट्यूड देने की ज़रूरत ही नहीं। तो तगड़ी चीज़ है, बहुत तगड़ी अपॉर्चुनिटी है थर्ड ईयर और फाइनल ईयर स्टूडेंट्स के लिए। तो इतना समझ गया कि क्या है, लेकिन इसकी पेपर पैटर्न्स क्या होती है और इनकी Eligibility क्राइटेरिया क्या है। तो सबसे पहले हम इनकी Eligibility क्राइटेरिया देखते हैं कि कौन इस टेस्ट को दे सकता है। तो चलो देखते हैं इसका Eligibility क्राइटेरिया क्या है। तो बेसिक सा है कि who can apply, so student passing between 2018 to 2024, जो 2018 से पास हो चुके हैं और जो 24 तक पास होने वाले हैं वो सब यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, और जो जॉब ढूंढ रहे हैं वो सब यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। Pre final year and final year student from any stream और डिग्री। प्री फाइनल ईयर क्या होता है सुमेर भाई, समझो चार साल की डिग्री है और आप थर्ड ईयर में हो तो वो प्री फाइनल ईयर होता है, तीन साल की डिग्री है तो सेकंड ईयर में। तो जो आप ना डिग्री खत्म होने के एक साल पहले और लास्ट ईयर, ये दोनों वाले लोग अप्लाई कर सकते हैं। इतना क्लियर है। Working professional with up to two years of experience, मतलब आप कहीं काम कर रहे हो पर दो साल से ज़्यादा का आपको एक्सपीरियंस नहीं है, दो साल से कम का एक्सपीरियंस है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो।
Under graduate, post graduate और diploma students who are in the pre final and final year can apply. Age limit है मिनिमम सत्रह साल के आप होने चाहिए और मैक्सिमम आप तीस साल के होने चाहिए, तो आप सब अप्लाई कर सकते हो। डेट एक और बार फिर से बता रहा हूँ क्योंकि बहुत ज़रूरी है, फोर्टीन अप्रैल को अपना एग्जाम्स होने वाला है और तीस मार्च इसकी लास्ट डेट है। क्लियर है? अब इसका Paper Pattern देख लेते हैं कि Sumer भाई यार इसमें आता क्या है, पढ़ना क्या क्या रहता है वो तो बताओ। चलो वो भी देखते हैं। तो चलो देखते हैं TCS NQT का Paper Pattern. क्या यार Sumer भाई इसमें क्या क्या आता है? तो बेसिक सा जैसे मैंने बोला था कि ये एप्टीट्यूड के लिए है, तो एप्टीट्यूड और कोडिंग दोनों साथ में इसमें पूछा जाता है। ठीक है, एप्टीट्यूड में तीन सेक्शंस होते हैं, न्यूमेरिकल, वर्बल और रीजनिंग। इसमें क्या क्या चीज़ें आती है? ट्रेन प्रॉब्लम हो गया, टाइम एंड वर्क हो गया, एलिगेशन मिक्सचर हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, वर्बल में रीडिंग कंप्रेशन हो गया, सिनोनिम्स एंटोनिम्स हो गया, फिल इन द ब्लैंक जैसा कुछ हो जाता है वो चीज़, और रीजनिंग में डायरेक्शन, ब्लड रिलेशन, ये इसका चाचा तो वो तेरा क्या लगेगा, वो सब। कोडिंग में स्ट्रिंग्स के क्वेश्चंस आते हैं, मैट्राइसिस के क्वेश्चंस आते हैं, डेटा स्ट्रक्चर्स के क्वेश्चंस आते हैं। आपको प्रॉब्लम स्टेटमेंट दी जाएगी और बोलेगा इसको सॉल्व करो। इतना क्लियर है? तो आपको बेसिक सा फंडा पता है चला कि क्या क्या आता है इसमें। बाकी ना इसका, इसके अंदर क्या क्या टॉपिक्स प्रॉपरली कवर है और क्या इंपॉर्टेंस है उसकी ना मैंने मतलब एक पूरा पीडीएफ बनाया है, तो उसके हमारी टेलीग्राम ग्रुप में आप ज्वाइन करोगे तो वहाँ पे मैं पीडीएफ डाल दूंगा, तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। इसका Paper Pattern देख लेते हैं कि पेपर में क्या आप पूछते, क्या पूछते, कितने सवाल आते हैं। चलो देखते हैं। तो बेसिक सा यार देखो, दो अपने इसमें दो पार्ट्स में टेस्ट होते हैं, एक ही दिन होता है लेकिन दो पार्ट्स में टेस्ट होते हैं। क्लियर है? पहला होता है पार्ट वन, पार्ट ए जिसको कहते हैं फाउंडेशन सेक्शन, और दूसरा एडवांस सेक्शन। पार्ट ए में सबसे पहले ट्रेड्स आता है, ये ना आपका लॉजिकल साइकोलॉजिकल क्वेश्चन होता है, एक मिनट के होता है, इसमें कुछ सही गलत नहीं होता। ये देखना चाहता है कि आप कैसे सोचते हो, एक मिनट में आप उसको आराम से सॉल्व कर सकते हो। चलो फिर आ जाता है जो मेन है वो है न्यूमेरिकल एबिलिटी, तो इसके बीस क्वेश्चन आते हैं और पच्चीस मिनट आपको मिलता है उसको सॉल्व करने को। वर्बल एबिलिटी के पच्चीस क्वेश्चन मिलेंगे और पच्चीस मिनट मिलेगा उसको सॉल्व करने को। रीजनिंग एबिलिटी के भी आपको बीस क्वेश्चन मिलेंगे और पच्चीस मिनट मिलेगा आपको सॉल्व करने को। ये कभी मतलब कभी वर्बल में ज़्यादा हो गए, कभी न्यूमेरिकल में कम हो गए, पर आप समझ सकते हो यही हिसाब से आएगा। कभी अठारह हो सकता है तो कभी बाईस हो सकता है, वो हिसाब से। तो टाइम अपने को उतना ही मिलता है भैया। ओके, अब आ जाता है एडवांस क्वांटिटेटिव एबिलिटी। वही टॉपिक्स होते हैं लेकिन थोड़े एडवांस में, थोड़े डिफिकल्ट कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस होते हैं। तो उसमें आपको दस क्वेश्चन मिलते हैं, पंद्रह मिनट मिलते हैं। एडवांस रीजनिंग एबिलिटी में भी अपने को दस क्वेश्चन मिलेंगे और बीस मिनट मिलते हैं। लास्ट में आपको एडवांस कोडिंग राउंड होता है जिसमें आपको दो क्वेश्चन दिए जाते हैं, एक थोड़ा बेसिक होता है, दूसरा एडवांस होता है। आ, वही मैट्राइसेस, स्ट्रिंग्स और डेटा स्ट्रक्चर्स पे क्वेश्चंस रहते हैं। जितना आप ज़्यादा कोडिंग की प्रैक्टिस करोगे उतना आप आराम से उनको सॉल्व कर पाओगे। जो 55 मिनट्स का होता है, तो टोटल 88 क्वेश्चंस होते हैं और 166 मिनट का अपना टेस्ट होता है। इतना क्लियर है? हाँ समझ गया। चलो आगे बढ़ते हैं। तो यार आगे बढ़ने के पहले सबसे पहले सवाल आता है कि Sumer यार, Sumer भाई इनके लिए पढ़े कहाँ से, कहाँ से तैयारी करें? तो अगर आप देखो समझो ना, एप्टीट्यूड की सबसे बेस्ट तैयारी होती है वीडियो से। यूट्यूब पे जाओ, वीडियो से कॉन्सेप्ट समझो और उसको जितने ज़्यादा हो सके प्रैक्टिस करो। जितना आप ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना पेपर में कॉन्फिडेंट रहोगे। फिर उसके बाद ना मॉक टेस्ट दो, जितना आप मॉक टेस्ट दोगे ना उतना क्या यार पेपर में कैसा होने वाला अगर उसका पहले ही अपने को एक्सपीरियंस हो जाए तो सही हो जाता है।
पर अगर आपको समझो एक ही जगह पे सारी चीज़ें चाहिए, क्या जितना TCS NQT में पूछा जाता है उतना सारा एक ही जगह पे मिल जाए प्रॉपर स्टडी मटेरियल, तो कितना सही होगा। तो lastmomenttuitions ने आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व कर ली है और 2000 से ज़्यादा बच्चों को उसको बेनिफिट भी हो गया। तो TCS NQT का हमारा स्टडी मटेरियल है जो हमारे ऐप पे अवेलेबल है। यहाँ पे आपको प्रॉपरली टॉपिक वाइज नोट्स मिल जाते हैं, फॉर्मूलास हो गए, सॉल्व एग्जाम्पल हो गए, प्रैक्टिस प्रॉब्लम हो गए, इतना क्लियर है। उसी के साथ साथ जो प्रोग्रामिंग लॉजिक के क्वेश्चंस आने वाले हैं, जो कोडिंग के, उसके भी रिगार्डिंग भी आपको नोट्स मिल जाएंगे। इसी के साथ साथ आपको मॉक टेस्ट मिलेगा, क्या यार पेपर में कैसा होने वाला है, कैसा फील आने वाला है, तो प्रॉपर आपको मॉक टेस्ट मिलेगा जिसको आप प्रैक्टिस करके खुद को प्रिपेयर करा सकते हो। तो सुमेर भाई इसको एक्सेस कैसे करना है, बेसिक सा lastmomenttuitions का ऐप को आपको इंस्टॉल करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे आपका TCS NQT का पैक आपको बाय करना है और बूम, उसमें आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी, notes, practice problem, mock test, सब कुछ। तो जाओ और अभी का अभी अपना पढ़ना शुरू करो। बेस्ट चीज़ ये है कि आप इसमें ऑफलाइन भी सेव कर सकते हो, क्या आप यार पीडीएफ को ऐप के अंदर ही सेव कर सकते हो और जब चाहो तब पढ़ सकते हो। तो अभी का अभी आप उसकी स्टडी मटेरियल को एनरोल कर सकते हो। चलो अब आगे बढ़ते हैं और ये देखते हैं सुमेर भाई पैक कौन सा बाय करना है। तो चलो यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा पैक कौन सा बाय करना है और registration कैसे करना है, ठीक है। तो बेसिक सा ये TCS ion की वेबसाइट है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, यहाँ पे आप डायरेक्ट आ सकते हो। देखो अभी भी मैं वापस बता रहा हूँ, 14 अप्रैल को एग्जाम्स है, थर्टीथ मार्च लास्ट डेट है, जितने जल्दी हो सके फॉर्म फिल कर देना और मतलब इसमें एनरोल कर लेना, ठीक है। ये कुछ कंपनीज है जो यहाँ से मतलब ये करती हैं, पब्लिक सेपिएंट हो गया, टाटा हो गए, वेदांतु हो गए, टाइटन हो गई, बहुत सारी कंपनी है, वाइट हेड जूनियर हो गए, अपग्रेड हो गए, जो यहाँ से हायर करते हैं। क्लियर है। अब आ जाते हैं पैक पे। तो बेसिक्स है, अगर आप IT field में अपना करियर बनाना चाहते हो, कोडिंग में करियर बनाना चाहते हो, तो आपको TCS NQT IT वाला पैक बाय करना चाहिए। इतना क्लियर है। अगर आप अपना करियर फाइनेंस में बनाना चाहते हो, बैंकिंग में बनाना चाहते हो, तो आपको TCS NQT BFSI pack buy करना चाहिए। अभी भी अगर आपको है कि यार मेरी डिग्री के अकॉर्डिंग क्या है, तो आप नो मोर पे जब क्लिक करोगे तो आपको बहुत सारी डिटेल्स आ जाएगी कि कौन सी कौन सी लोग इसके लिए एलिजिबल है। इतना क्लियर है। हाँ, पर अभी भी नहीं समझ रहा था, मैंने डिटेल वीडियो बनाया था, तो उसको आप चेकआउट चेकआउट कर सकते हो, आपको आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ पर आपको डिटेल बताया जाएगा कि कौन सी जिसके लिए कौन सा भाई है। पर यहाँ से भी आपको ऑलमोस्ट तो समझ गए हैं। ओके, रजिस्टर कैसे करना है सुमेर भाई? बेसिक सा कुछ नहीं करना है, बाय now पे जैसे आप क्लिक करोगे ना, तो यहाँ पे अभी तो लॉगिन पूछ रहा है, आपको न्यू registration करना है। क्रिएट अकाउंट कर सकते हो आप, अपने जीमेल वीमेल से भी यहाँ पे साइन अप कर सकते हो। जैसे आप साइन अप करोगे आपके सामने एक फॉर्म पूछा जाएगा, आपको उसमें अपनी डिटेल्स भरनी है, अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करने और अपना अप्लाई now पे क्लिक करना है। जैसे ही आप अप्लाई now पे क्लिक करोगे तो यार आप रजिस्टर हो चुके हो, आपको बेसिक सा वो पैक के लिए बाय करना है, वो हो गया ना, तो आपको अपना ईमेल आ जाएगा आपके डेट्स के साथ कि एग्जाम्स कब होने वाली है, जो मैंने वैसे ही बता दिया, उस दिन आपको टेस्ट देना है। इतना क्लियर है। फिर भी अगर registration नहीं समझ रहा तो उसकी भी मैंने वीडियो बनाई है, नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके चेकआउट कर लो। बाकी सुमेर भाई यही कहना चाहता है कि देखो टाइम बहुत कम बचा है, अभी से अगर आप फाइनल ईयर में भी हो तो प्लेसमेंट की तैयारी कर लो। ये दे दो, यहाँ से ना सीखने भी मिलेगा कि कैसा होता है।
एक अच्छा लेवल का टेस्ट होता है जिससे आपको प्रिपरेशन होगी अपनी प्लेसमेंट की, तो इसको ज़रूर दो, इससे अपॉर्चुनिटीज़ बहुत खुलती हैं और खुद की तैयारी शुरू कर लो। बाकी सब बेस्ट ऑफ लक, और यार लाइक टारगेट पूरी करो यार आपने 1200 लाइक फटफट। चलो ख्याल रखो and have a nice day.